नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में एनवायरनमेंट का टू द पॉइंट से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। सारे क्वेश्चन आपके वन लाइनर इसमें होंगे। एनवायरनमेंट का एक वीडियो आपका और आएगा जो आपके करीब शाम ओम के आएगा, तो उसे भी आप लोग देख लीजिएगा। अगर ये दो वीडियो आप देख लीजिएगा तो आपको एक साल का करीब एक अक्टूबर से लेकर अक्टूबर तक जो है एक साल का पूरा एनवायरनमेंट आपका कवर हो जाएगा और एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये आपके जो टू द पॉइंट ये लिया कहाँ से गया है, तो एडुटेरिया के मैगजीन से लिया गया है। और ये कहाँ पर आपको याद रखना है, जो एडुटेरिया का आपके प्ले लिस्ट है उसमें डाल दिया जाएगा, तो आप लोग जाकर वहाँ पर भी देख सकते हैं। पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि एन ओ डबल ए के राष्ट्रीय पर्यावरण सूचना विश्लेषण केंद्र के अनुसार अगस्त 2021, ठीक है, अगस्त 2021 जो है पिछले 142 वर्षों में सबसे गर्म महीना रहा है। नोट कर लीजिएगा, जो अगस्त 2021 है पिछले 142 वर्षों में सबसे गर्म महीना रहा है। नेक्स्ट है कि 2 अक्टूबर से 8 अक्टूबर 2021 के मध्य जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश वन्यजीव सप्ताह 2021 मनाने की घोषणा की गई, तो नोट कर लीजिएगा, जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश वन्यजीव सप्ताह 2021 का मनाने की घोषणा की गई है, तो 2 अक्टूबर से 8 अक्टूबर के बीच में। थीम क्या है, तो forest and livelihood sustaining people इसका थीम है। नेक्स्ट है कि विश्व ओजोन दिवस, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है, तो 16 सितंबर को। और इसका थीम क्या है, तो Montreal protocol keeping yes your food and vaccination cool इसका थीम है। नेक्स्ट है कि सितंबर 2021 में किन दो देशों के बीच climate action finance mobilisation dialogue launch किया गया है, तो भारत और अमेरिका के बीच में लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है कि इसी में कि भारत की तरफ से जो है पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने हिस्सा लिया। भारत की तरफ से जो है जो पर्यावरण मंत्री हैं भूपेंद्र यादव ने हिस्सा लिया था। तो आपको याद रखना कि पर्यावरण मंत्री भी कौन है, तो भूपेंद्र यादव इस चर्चा में बहुत कम रहते हैं। नेक्स्ट है कि हवा से कार्बन डाइऑक्साइड को सोखने वाला दुनिया का सबसे बड़ा प्लांट कहाँ पर लगाया गया है, तो आइसलैंड देश में लगाया गया है। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम की प्रगति को ट्रैक करने के लिए भारत के पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने किस पोर्टल को लॉन्च किया है, तो प्राण पोर्टल को लॉन्च किया है। अच्छा, इस दोबारा पढ़ लीजिए, राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम की प्रगति को ट्रैक करने के लिए, किसके लिए ट्रैक करने के लिए जो है भारत के पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने किस पोर्टल को लॉन्च किया है, तो प्राण पोर्टल को लॉन्च किया है। नेक्स्ट है कि दिल्ली के आनंद विहार, दिल्ली के आनंद विहार में भारत का पहला जो है कार्यात्मक स्मॉग टावर को लॉन्च किया गया, ठीक है। पहला कार्यात्मक स्मॉग टावर को लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है कि भारत का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व कहाँ स्थापित की जाएगी? तो तमिलनाडु के दक्षिण पूर्वी तट पाक की खाड़ी में। कहाँ पर? पाक की खाड़ी में। नेक्स्ट है कि प्लास्टिक समझौता शुरुआत करने वाला पहला एशियाई देश कौन है? तो अपना देश भारत है, भारतीय उद्योग परिसंघ के सहयोग से। नेक्स्ट है कि एनटीपीसी ने 25 मेगावाट की फ्लोटिंग सोलर परियोजना कहाँ बनाएगी? तो Simhadri thermal power station Visakhapatnam. Next है कि भारत के सबसे ऊंचे हर्बल पार्क का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो चमोली जिला उत्तराखंड में किया गया है और इसकी ऊंचाई कितनी है? तो ग्यारह हज़ार फीट इसकी ऊंचाई है। कूलिंग एक्शन प्लान को लॉन्च करने वाला पहला देश कौन बना है? तो अपना देश भारत बन गया है। आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत किस मंत्रालय ने वृक्षारोपण अभियान 2021 की शुरुआत की है? तो कोयला मंत्रालय के द्वारा शुरुआत की गई है। नेक्स्ट है कि कोयला मंत्रालय के एक विभाग ग्रो ग्रीनिंग ग्रो ग्रीनिंग अभियान के तहत तेईस सौ पचासी हेक्टेयर वन पर क्या लगाया जा, सॉरी तेईस सौ पचासी हेक्टेयर पर क्या लगाया जाएगा? वन लगाया जाएगा, ठीक है। तेईस सौ जो पचासी हेक्टेयर क्षेत्र है उस पर वन लगाया जाएगा। नेक्स्ट है कि पर्यावरण मंत्रालय ने प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन संशोधन नियम 2021 को मंजूरी दे दी है, जिसके तहत जो है 2022 तक सिंगल यूज प्लास्टिक को चरणबद्ध तरीके से समाप्त करने का प्रयास किया जाएगा। नेक्स्ट है कि अगस्त 2021 में थाईलैंड ने कोरल मूंगों को नुकसान पहुंचाने वाले जो सन स्क्रीन पर प्रतिबंध लगा दिया है, तो आपसे पूछा जाएगा कौन सा देश जो है कोरल या मूंगों को नुकसान पहुंचाने वाले सन स्क्रीन पर प्रतिबंध लगा दिया है, तो थाईलैंड ने। राजस्थान के रेगिस्तान में हरित आवरण बढ़ाने के लिए प्रोजेक्ट बोल्ड को किसने लॉन्च किया है? तो खादी ग्राम उद्योग आयोग एवं बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स ने मिलकर लॉन्च किया है, तो नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट है कि इसके तहत जो है, इसी में इसके तहत जो है तनोट गांव में जो है 27 जुलाई 2021 को बीएसएफ ने केबीआईसी के साथ मिलकर 1000 बांस के पौधे लगाए, तो खादी ग्राम ग्रामोद्योग आयोग के साथ में मिलकर।
नेक्स्ट है कि इटली ने नेपल्स में जी ट्वेंटी देशों के पर्यावरण और ऊर्जा मंत्री की बैठक का आयोजन जुलाई 2021 में किया गया, तो कहाँ पर किया गया? इटली के नेपल्स में। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? तो पटना में स्थापित किया जाएगा, पटना में। ग्रीन पीस के एक रिपोर्ट के अनुसार राजधानी दिल्ली में नाइट्रोजन डाइऑक्साइड नाइट्रोजन डाइऑक्साइड की मात्रा कितनी प्रतिशत वृद्धि हुई है? तो एक सौ पच्चीस प्रतिशत एक सौ पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि हुई है। नवंबर 2021 में कोप 26 सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो ग्लासगो ग्लासगो यूके में, ग्लासगो यूके में, ब्रिटेन में, ठीक है, नोट कीजिएगा। कोप 26 का जो आयोजन कहाँ पर किया जाएगा नवंबर 2021 में? तो ग्लासगो में किया जाएगा। नेक्स्ट है कि स्टेट ऑफ एनवायरनमेंट रिपोर्ट 2021 किस संस्थान ने जारी किया है? तो centre for science and environment विभाग ने जारी किया है, centre for science and environment विभाग ने। नेक्स्ट है कि इसी में इस रिपोर्ट के अनुसार कोविड उन्नीस के कारण विश्व में 115 मिलियन से अधिक लोग जो हैं गरीबी की चपेट में आ गए हैं और 500 मिलियन से अधिक बच्चों को कोविड उन्नीस महामारी के चलते स्कूल शिक्षा से दूर रहना पड़ा। नेक्स्ट है कि making peace with nature report किस संस्थान द्वारा जारी किया गया? तो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के द्वारा जारी किया गया, यूएनईपी के द्वारा जारी किया गया। प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2021 किस मंत्रालय ने जारी किया है? तो केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया है। भारत 2021 से 2025 तक जो है पवन ऊर्जा की कितनी क्षमता स्थापित करेगा पवन ऊर्जा की? तो 20 गीगावाट, 20 गीगावाट किसके अनुसार? ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल के रिपोर्ट के अनुसार। देख लीजिए ग्लोबल विंड, ठीक है, विंड एनर्जी काउंसिल के रिपोर्ट के अनुसार। नेक्स्ट है कि सिक्सटी सेवन में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में पर्यावरण संरक्षण श्रेणी में किस फिल्म को जो है, किस फिल्म को जो है सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो वाटर बरियल को, वाटर बरियल को। जून 2021 में जारी पर्यावरण की स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार भारत का स्थान क्या है? तो भारत का एक सौ सत्तरवां स्थान है। उसी में है कि यह रैंकिंग जो है संयुक्त राष्ट्र के सत्रह सतत विकास लक्ष्यों, सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट के आधार पर जो है तैयार किया जाता है।
नेक्स्ट है कि विश्व पर्यावरण दिवस 2021 पर जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पुणे में एक पायलट परियोजना के तहत ई सौ इथेनॉल वितरण स्टेशनों का उद्घाटन किया गया है। तो कितने? ई सौ इथेनॉल, ठीक है, सौ इथेनॉल जो है वितरण स्टेशनों का उद्घाटन किया गया है भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा पुणे से। और आपको याद रखना है कि पायलट प्रोजेक्ट के तहत है, इसका टेस्ट किया जा रहा है। नेक्स्ट है कि जून 2021 में जारी एक अध्ययन के अनुसार विश्व में सबसे ज़्यादा किस्म की तितली का घर कहाँ पर है? तो कोलंबिया में। कहाँ पर है? कोलंबिया में। कोलंबिया साउथ अमेरिका का देश है। भारत के किस राज्य में तीनों प्रजातियों के मगरमच्छ पाए जाते हैं? तो उड़ीसा राज्य में। किस संस्था ने ग्रेट बैरियर रीफ को खतरे की सूची में डालने की सिफारिश की है? तो यूनेस्को की एक समिति द्वारा, यूनेस्को की एक समिति ने जो ग्रेट बैरियर रीफ है जो ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया के पूरब में, उसे जो है खतरे की सूची में डालने की सिफारिश की है। जो आपके ग्रेट बैरियर रीफ है उसके आसपास कोयला का बहुत ज़्यादा खनन हो रहा है। हाल के जारी एक रिपोर्ट के अनुसार भारत के किस द्वीप के समूह के आसपास का समुद्री स्तर बढ़ने का अनुमान लगाया गया? तो लक्षद्वीप का। भारत का पहला परागकण पार्क, पॉलिनेटर पार्क किस राज्य में खोला गया है? तो उत्तराखंड राज्य में खोला गया है, उत्तराखंड राज्य में। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय पर्यावरण संबंधी मानक प्रयोगशाला की आधारशिला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ रखी? तो नई दिल्ली में रखी। और इसका थीम क्या है? तो इसका थीम है metrology, metrology for the inclusive growth of the nation इसका थीम है। भारत के किस बांध पर जो है 600 मेगावाट की फ्लोटिंग ऊर्जा परियोजना का निर्माण किया जाएगा? तो ओंकारेश्वर बांध मध्य प्रदेश में, ओंकारेश्वर बांध मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट है कि किस नगर निगम ने बढ़ते प्रदूषण को देखते हुए थैला बैंक की शुरुआत की है? तो लखनऊ नगर निगम ने जो है थैला बैंक की शुरुआत की है। पर्यावरण अनुकूल खादी प्राकृतिक पेंट को किसने लॉन्च किया है? तो नितिन गडकरी ने। पर्यावरण अनुकूल जो है खादी प्राकृतिक पेंट को किसने लॉन्च किया है? तो नितिन गडकरी ने लॉन्च किया है। उसके बाद है कि पक्षी महोत्सव जिसके जिसे बोलते हैं कलरव के कारण खबरों में आई नागी नकटी वर्ल्ड सेंचुरी किस राज्य में है? तो बिहार राज्य में है। और बिहार के कहाँ पर है आप लोग बताइएगा कमेंट बॉक्स में। जो नागी नकटी वर्ल्ड सेंचुरी हम बता चुके हैं ये कहाँ पर है कमेंट बॉक्स में बताइएगा, बिहार के किस डिस्ट्रिक्ट में है, बहुत फेमस डिस्ट्रिक्ट है।
नेक्स्ट है कि किस मंत्रालय ने पर्यावरण को प्रदूषित करने वाले पुराने वाहनों पर ग्रीन टैक्स लगाने का निर्णय लिया है? तो सड़क परिवहन मंत्रालय ने। भारत का पहला वेटलैंड संरक्षण और प्रबंधन केंद्र किस शहर में स्थापित किया गया? तो चेन्नई तमिलनाडु में स्थापित किया गया। समुद्री शैवाल पार्क किस राज्य में स्थापित करने का निर्णय लिया गया है? तो तमिलनाडु में जो है समुद्री शैवाल पार्क स्थापित करने का निर्णय लिया गया है। वन्यजीव संरक्षण के लिए वन्यजीव संरक्षण के लिए life time service award service award 2020 किसने जीता है? तो किसने जीता है? थियोडोर वस्करन ने। थियोडोर थियोडोर वस्करन ने। नेक्स्ट है कि 2020 tree city of the world important है, के रूप में भारत के किस शहर को चुना गया है? तो हैदराबाद को। किस केंद्र शासित प्रदेश में अटल पर्यावरण भवन का उद्घाटन किया गया? तो लक्षद्वीप में। कहाँ पर? लक्षद्वीप में। किस केंद्र शासित प्रदेश में अटल पर्यावरण देख चुके हैं लक्षद्वीप में। उसके बाद है कि अशफाक उल्ला एवं प्राणी उद्यान उत्तर प्रदेश के किस शहर में खोला गया? तो अशफाक उल्ला एवं प्राणी उद्यान जो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में खोला गया है, गोरखपुर में, ठीक है। उसके बाद है कि अम्बोली जैव विविधता विरासत स्थल किस राज्य में स्थापित करने की घोषणा की गई है? तो महाराष्ट्र में की गई है। नेक्स्ट है कि भारतीय मौसम विभाग के 5 जनवरी 2021 के विज्ञप्ति के अनुसार वर्ष 2020 1901 के पश्चात जो है आठवां सर्वाधिक गर्म वर्ष रहा है 1901 के पश्चात। उसके बाद नेक्स्ट है कि विश्व मौसम संगठन के जनवरी 2020 में जारी विज्ञप्ति के अनुसार वर्ष 2020 अभी तक का तीसरा सर्वाधिक गर्म वर्ष रहा है। नेक्स्ट है कि वर्ष 2020 को जो है जैव विविधता का सुपर वर्ष घोषित किया गया, तो पूछा जाएगा कि जैव विविधता का सुपर वर्ष किस वर्ष को घोषित किया गया है? तो वर्ष 2020 को। नेक्स्ट है कि उत्तराखंड के उत्तराखंड के उत्तरकाशी में भारत का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र स्थापित किया गया, तो कहाँ पर? उत्तराखंड के उत्तरकाशी में। वर्ष 2020 से 25 के लिए पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने गिद्ध संरक्षण कार्य योजना आरंभ किया है। इंपॉर्टेंट है। तो गिद्ध संरक्षण कार्य योजना किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा। नेक्स्ट है कि गंगा नदी डॉल्फिन के लिए भारत की प्रथम वेधशाला भागलपुर में स्थापित करने की घोषणा की गई है, तो इम्पोर्टेंट है। गंगा नदी डॉल्फिन के लिए जो है भारत की प्रथम वेधशाला, याद रखिएगा वेधशाला बोल रहा है, तो कहाँ पर स्थापित हो जाएगा? तो भागलपुर में, बिहार के भागलपुर में।
नेक्स्ट है कि उत्तराखंड के मुनस्यारी मुनस्यारी में भारत का प्रथम लाइकेन पार्क को स्थापित किया गया। तो पूछा जाएगा कि भारत का प्रथम जो लाइकेन पार्क है किस राज्य में स्थापित किया गया है? तो उत्तराखंड राज्य में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट है कि पन्ना टाइगर रिजर्व को जो है बायोस्फीयर रिजर्व के विश्व नेटवर्क में शामिल किया गया है। वर्तमान में भारत में 18 बायोस्फीयर रिजर्व हैं, जिसमें से सिर्फ 12 को जो है बायोस्फीयर रिजर्व के अंतर्गत जो विश्व नेटवर्क है उसमें शामिल किया गया है। पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने नगर वन योजना कार्यक्रम के लिए ईटानगर को चयन किया है। किसका चयन किया है? नगर वन योजना कार्यक्रम के तहत जो है ईटानगर को चयन किया है। ईटानगर कहाँ पर है? तो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है। नेक्स्ट है कि वर्ष दो हज़ार तीस, दो हज़ार, वर्ष दो हज़ार इक्कीस तीस को जो है संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा संयुक्त राष्ट्र पारितंत्र पूर्ण स्थापन दशक घोषित किया गया है, तो नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है कि लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट 2020 किसके द्वारा जारी किया गया? तो जारी किया गया वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड के द्वारा जारी किया गया है। इस रिपोर्ट के अनुसार जो है वर्ष 2070 से 2016 तक स्तनधारियों, पक्षियों, उभयचरों, सरीसृपों और मछलियों की आबादी में जो है 68% की गिरावट देखी गई है। भारत के लगभग जो है एक तिहाई आर्द्र भूमियाँ लुप्त हो गई। कितनी? भारत के वन, भारत के जो एक तिहाई जो आपके आर्द्र भूमियाँ हैं लुप्त हो गई है, ख़त्म हो गई है। विश्व में जो है 85% से अधिक आर्द्र भूमियाँ भी लुप्त हो गई। पूरे दुनिया में जो है 85% जितने भी आपके आर्द्र भूमि थी सारे अब समाप्त हो गई हैं। नेक्स्ट है कि the world of organic agriculture report 2020 के अनुसार विश्व में जो है जैव, विश्व में जो है जैविक किसानों की संख्या सर्वाधिक कहाँ पर है? तो भारत में। अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है कि विश्व में जो है जैविक किसानों की सर्वाधिक संख्या कहाँ पर है? तो अपना देश भारत में है। किस मंत्रालय ने जो है डिजिटल महासागर प्लेटफॉर्म को आरंभ किया है? तो पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने। नेक्स्ट है कि विश्व जल दिवस 2021 के अवसर पर जो है जल शक्ति मंत्रालय के राष्ट्रीय जल मिशन द्वारा कैच the rain अभियान प्रारंभ किया गया। तो आपसे पूछा जाएगा कि कैच the rain अभियान जो है किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। और जो ये अभियान है 22 मार्च 2021 से 30 नवंबर 2021 तक आपके संचालित किया जाए। टैगलाइन क्या है? तो टैगलाइन है वर्षा के जल का संचयन जहाँ भी हो जब भी हो, जहाँ भी हो जब भी हो। नेक्स्ट है कि 22 मार्च 2021 को केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट पर किसके किसके मध्य समझौता हुआ है? तो जल शक्ति मंत्रालय तथा मध्य प्रदेश एवं उत्तर प्रदेश सरकार के बीच में समझौता हुआ है। तो नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट से कौन सा जो आपके राष्ट्रीय पार्क है जो बहुत ज़्यादा प्रभावित होगा, ठीक है, कौन सा जो नेशनल पार्क है बहुत ज़्यादा प्रभावित होगा, उसे बताइए कमेंट बॉक्स में आप लोग। नेक्स्ट है कि वर्ष 2021 से 26 के लिए बाढ़ प्रबंधन रणनीति पर रिपोर्ट किसने प्रकाशित की है? तो नीति आयोग ने प्रकाशित की है। वर्ष 2023 को इम्पोर्टेंट है, वर्ष 2023 को जो है संयुक्त राष्ट्र महासभा ने मोटे अनाज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया है। यह प्रस्ताव भारत के तरफ से किया गया था, जिसे संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा स्वीकार कर लिया गया। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय समुद्री कछुआ कार्य योजना 2021 से 26 किसके द्वारा जारी किया गया? तो पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया। इंडिया एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट 2021 के 21 किसके द्वारा जारी किया गया? तो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के द्वारा जारी किया गया। इस रिपोर्ट के अनुसार जो है भारत का तीसरा सबसे बड़ा ऊर्जा खपत देश है। भारत जो है सबसे बड़ा, भारत जो है तीसरा सबसे बड़ा ऊर्जा खपत करने वाला देश है। पहला कौन है? तो पहला चीन है, दूसरा अमेरिका है, तीसरा अपना देश भारत है। नेक्स्ट है कि भारत की पहली भूतापीय क्षेत्र विकास परियोजना की स्थापना कहाँ पर किया जाएगा? तो लेह लद्दाख में किया जाएगा। कहाँ पर? लेह लद्दाख में किया जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय वन्यजीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो, भारतीय वन्यजीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो को एशिया पर्यावरण प्रवर्तन पुरस्कार 2020 से यूएनईपी ने सम्मानित किया है। तो अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। भारतीय वन्यजीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो को जो है एशिया पर्यावरण प्रवर्तन पुरस्कार 2020 से यूएनईपी के द्वारा सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है कि विकासशील देशों में जलवायु क्षति को सीमित करने के लिए अनुकूलन, अनुकूलन अंतराल रिपोर्ट का पांचवा संस्करण किसने जारी किया है? तो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के द्वारा जारी किया गया है। नेक्स्ट है कि जलवायु अनुकूलन शिखर सम्मेलन 2021 किसके मेजबानी में वर्चुअल रूप से आयोजित किया गया? तो नीदरलैंड की मेजबानी में वर्चुअल रूप से आयोजित किया गया। तो जितना भी आपके एनवायरनमेंट के वन लाइनर, वन लाइनर प्रश्न थे, सारे प्रश्न को इस वीडियो में डिस्कस किया गया है। आप लोग को वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और एक वीडियो आपको शाम को और अपलोड होगा, एनवायरनमेंट से होगा, इसे आप लोग देख लीजिएगा। तो उसके बाद आपको एनवायरनमेंट में दूसरा वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी करंट से संबंधित, ठीक है। Thank you.